जैस्री करश्न मित्रो मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 11 जुन 2022 शनिवार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टी वो भगवान शनिदेव की क्रपा से आज का दिन 12 में से 5 राशीयों के लिए खास रहेगा इन 5 राशी वालों में आज हैं मेश, वरशब, सिम्व, तुला और धनुराशी वाले लोग वहीं अन्य राशी वालों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्टरो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचें आप नित्यका राशी फल नहीं नहीं ग्यानवर धग्जान कारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज जेश्ठमास शुकल पक्ष की एकादसी तिथी है शनिवार का दिन है आज दिन की सुरुवात स्वाती नक्षत्र से होगी और तुला राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदई प्राताहकाल पांच बच के बाविस मिनिट पर होगा और सुर्यास्त साम के साथ बच के अठारा मिनिट पर होगा आज राहुकाल प्राता हकाल 8 बच के 51 मिनिट से आरंब हो करके प्राता हकाल 10 बच के 36 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कार्य शुरू नहीं करें इस समय अवधी में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें आज दिशा सुल रहेगा पूर्वदिशा में तो आज के दिन आप पूर्वदिशा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक वा नया कार्य आरंब नहीं करें पूर्वदिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतिया वशक हो तो अपने इस्ट देवता की सरद्धा पुर्वक पूजा आराधना करके या इस्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक सदिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सरद्ध अतिसरेष्ट महुर्त अभी जीत महुर्त आरब होगा प्राता हकाल 11 बच के 52 मिनट से आरब हो करके दोपार 12 बच के 48 मिनट तक सरद्ध रेश्ट वशूब महुर्त रहेगा इस महुर्त में आप कोई भी शूब मांगलिक वा नया कारिय आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस महुर्त में आप कर सकते हैं तो अब जानी अपनी जन्म राशी के नुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के नुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे की दिन आपका शूब रहे और कारी छेतर में भी आपको सफलता मिलें तो मेश राशी से आरंब करते हैं मेश राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज खुशियों का आगमन होगा अपनी प्रतिभा से लोगों को प्रभावित कर पाएंगे आप सूजबूच से काम कर लेंगे तो अतिरिक तधन प्राप्त कर पाएंगे सामाजिक तोर पर एक्टिव लोगों को दूसरों की मदद करने में आनंद रहेगा आपका सामाजिक दाइरा बढ़ेगा और आपकुछ महतुपूर्ण संबंद इस्थापित कर पाएंगे आपके उपन्यास विचारों और कारिशली की सराहना की जाएगी आज आपको भाग्य का साथ 65 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक साथ है शुब रंग आपका नारंगी रंग है नारंगी रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज कारी में विशे सफलता पाने के लिए आपका विशे सुपाई इस प्रकार से हैं प्रातह का लिश्नान करने के पस्चात भगवान शनी देव को मिठाई का भूग अरपीत करें श्रीफल चड़ावें काली धोजा अरपीत करें ओमसम सनिश्चराई नमा इस महा मंतर का जाप करें इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है व्रशब व्रशब राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज भाग्य का साथ आपको मिलेगा कुछ लोगों को आपकी उधारता पसंद आएगी धन लाप के अवसर भी आपको मिलेंगी कोल टकचरी के मामले आपके पक्ष में होंगे नोकरी पेसा लोगों का किसी सहयोगी से विवाद हो सकता है सावधान रहे व्यावसाइक रूप से चीजे सभी सुचारू रूप से चलेगी आपको अच्छी प्रगती प्राप्त होगी आपकी आमदानी बढ़ेगी आपको अतिरिक ता आर्थिक लाब प्राप्त करने के नए मार्ग मिलेंगे आज आपको भाग्य का साथ 90 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक छे है शुबरंग आपका जामूनी रंग है जामूनी रंग का प्रयोग कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राताहकाल इश्नान करने के पश्चात भगवान शनी देव को रितूफल का भोगर पीत करें शमी पत्र चड़ावें आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपको अपना पसंदिदा काम करने का वसर मिलेगा अपने विचारों से दूसरों को सहमत करने में आप काफी सफल रहेंगे परिवार के बड़ों को धन लाब हो सकेगा सूजबूच की कमी से अच्छे अउसर आपके हाथ से निकल सकते हैं सतर करें नोकरी पेशा लोग कारे स्थल पर अपने कारे और करतव निष्ठा के लिए उचित प्रसंसा और सम्मान प्राप्त करेंगे विद्यार्तियों का मन पड़ाई में लगेगा अच्छी नई उर्जा आपके अंदर रहेगी आज आपको भाग्य का साथ 82 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक तीन है शुबरंग आपका के सरिया रंग है के सरिया रंग का प्रियोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने के पश्चाथ, शनीदेव के मंदिर में, काले वस्तर में काले ओड़द रखकर के दान करें, यथा शक्ती शनीदेवता के नाम मंत्रों का जाब करें, एसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है करकर, करकर राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज आपको धनलाप के आउसर मिलेंगे, मंचाहा काम मिलने से आप संतुष्त रहेंगे, रुपे पेसे के लेंदेन में सावधानी भी रखें, कोर्ट कचरी से जुड़े मामलों में आपको लाव होगा, रोजगार की दिसा में प्रकती कर पाएंगे, अगर आप उच्च अध्यन या नोकरी के लिए दूर कहीं जाना चाते हैं, तो आपको निरासा नहीं हाथ लगेगी, सफलता मिल जाएगी, आप कुछ प्रभावसाली लोगों से संपर का इस्थापित करे आज आध्यात्मिक रूप से अपना दिन व्यतित करेंगे तो बहतर होगा, आज आपको भाग्य का साथ 55 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्यशाली अंक 6 है, शुबरंगा आपका पीला रंग है, पीले रंग का प्रयोक कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप कर मिठाई का भूगर पित करें, ओम मंदाई नमा इस महमंत्र का जाप करें, ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, अगले रासी है सिम्ह, सिम्ह राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, देनिक कारियों में सफलता के अवसर आपको मिले यदि आप अधिकारियों के साथ टकराव से बचे रहें, तो व्यावसाइक छेतर में अच्छी प्रकति करेंगे, आज आपके दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगार पाएंगे, आज आपको भग्य का साथ 90% प्राप्त होगा, आज आपका भग्य शाली अंक एक है, शुब इस प्रकार से है, प्राताहका लिश्नान करने के पश्चात, भगवान शनी देव के मंदिर में अनाज अरपीत करें, रितूफल अरपीत करें, ओम ओम रवी पुत्राइनमा इस महा मंतर का जाप करें, इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, अगली राशी ह आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज काम का बहुत ज्यादा हो सकता है, व्यावसाय में मार्केटिंग संबंदी कारियों में अपनी उर्जा को लगाए रखें, आर्थी गिस्तिती मजबूत होने से भूमी भवन वाहन आदी खरीदने का प्लान आप कर सकते हैं, सीनियर से आपके किसी काम से संतुष्ट रहेंगे, आप स्वयम के लिए यश और सम्मान अर्जित कर पाएंगे, आपके काम और व्यवसाय में सकारात्मक विकास होगा, आज आपको भाग्य का साथ 81 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्यशाली अंक नो है, शुब रंग आपका हरा रंग है, हरे रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे, तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी, तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं, प्रातह का लिश्नान करने के प लोगों के प्रती आपकी निकटता बढ़ेगी, कारी छेतर में अच्छे विकल्पी की तलास आपकी पूरी होगी, बिजनेस में मिले नए कांट्रेक्टर से आपको विशेश फायदा मिलेगा, आज युवाओं को सफलता मिलेगी, आपकी नीजी जिन्दगे में सब कुछ बह करेंगे, तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी, तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए, आपका विशेश उपाय इस प्रकार से है, प्रातहकाल इसनान करने के पश्चात, भगवान शनी देवता को सरसो के तेल से इसनान करावें, रितू फल का अगले राशी है ब्रश्चिक, ब्रश्चिक राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम देने वाला रहेगा, आज घर से कुछ मीठा खा करके निकलें, आपकी सफलता का मार्ग प्रसस्त होगा, पैसे से जोड़े बड़े फैसले आपको सोच समझ करके आज लेना चाहिए, अग्यात व्यक्ति के साथ व्यभार करते समय सतर करें, खोद को आराम देने के लिए समय अवश्य निकालें, अपने काम को अपने परिवार के समय में बाधा नहीं बनने दें, शेक्षने कारियों में अच्छी रहेगी, आज आपको भाग्य का साथ 95 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्य शाली अंक छे है, शुबरंग आपका बादा मी रंग है, बादा मी रंग का प्रयोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे, तो आपको विशेश लाप की प्राप्त अच्छी सफलता मिलेगी, अगले राशी है धनू, धनू राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, कि आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक रहेगा, आपके काम को नई पहचान मिलेगी, आज रंग निती बना करके निवेस में सफलता मिलेगी, कीट ना 27, 35 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है, शुबरंग आपका के सर्या रंग है, के सर्या रंग का प्रियोकारी छेत्र में अज अधिक सदीक आप करेंगे, तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी, तो आज के दिन कारी में विशेश सफलत का जाप करें एसा करने से कारिय में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है मकर मकर राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन आपके लिए मध्यम अफलदाई है घर वालों के सहयोग से कोई नया काम सुरू कर सकते हैं बिजनेस में म भाग्य का साथ 85 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक दो है शुबरंग आपका के सरिया रंग है के सरिया रंग का प्रियोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारिय में विश या इस्तरोत्र का पाठ करें इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है कुम्ब कुम्ब राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन आपके लिए उत्तम फलदाई है कलात्मक कारियों में आपकी रूची बढ़ सकते ही है धन का निवेस करने के बारे में काफी संजिदिगी से विचार करें प्रतियोगिता में हिस्सा लेने वालों के लिए आज का दिन मिश्रित परिणाम देने वाला रहेगा व्यापार व्यवसाय में लाप कमाने के लिए आज आपको अचानक यात्रा के योग बन सकते ही या कठिन परिश्रम आपको करना पड़ सकता है लेकिन आपको फायदा मिलेगा आज आपको भाग्य का साथ 90 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक छे है शुब रंग आपका सफेद रंग है सफेद रंग का प्रिव कहरी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारे में विशे सफलता पाने के लिए आपका विशे सुपाई इस प्रकार से हिन प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चात शनी देवता के मंदिर में सरसो के तेल का दिया जलावें मिठाई का भूग अरपीत करें अगली राशी है मीन मीन राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन आपके लिए सामान ने फलदाई है आपको अचानक लाप भी हो सकता है खिलोने का व्यापार कर रहे है लोगों को लाप मिलेगा युवाओं को बेहतर नोकरी की तलास रहेगी आप अपने विभार में अत्यदिक सफल रहेंगे ग्रहाकों के साथ इस्थाई संबंद बनाने में भी सफल रहेंगे नोकरी आदी करते हैं तो सहकर्मी आपकी मदद के लिए तयार रहेंगे आज आपको भाग्य का साथ 95 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक एक है शुब रंग आपका पीला रंग है पीले रंग का प्रियो कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इश्नान करने के पश्चाथ एक काले वस्तर में काले उड़द रख करके शनी देवता के मंदिर में अर्पित करें सरसो के तेल का दिया जलावें ओम मंदाई नमा इस महा मंतर का जाप करें इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी तो मित्रो आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वाशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैसरी करश्न मित्रों फिर मिलेंगे